तो हलो एंड वेलकम स्टुडेंट्स टू मनु का ग्यान आज पढ़ने वाले हैं हम लोग 3 questions class 7 का chapter number 1 बहुत important chapter है बहुत interesting chapter है और मैं आपको इसको थोड़ा सा interesting करके मिर्च मसाला लगा के समझाने वाला हूँ तो यही जो chapter है इसके अंदर हम पढ़ने वाले हैं एक किंग के तीन सवालों के जवाब के बारे में जो उनका first question था किंग का वो ये था कि right time क्या होता है किसी भी चीज़ को start करने का what is the right time to begin something जो उनका second question था वो ये था किन लोगों की उन्हें बात सुननी चाहिए which people should he listen to जो इनका तीसरा सवाल था वो ये था कि सबसे important चीज़ क्या है उन्हें जो करनी चाहिए what is the most important thing for him to do तो इन तीन सवालों का जवाब हम लोग ढूनने वाले हैं इस chapter के अंदर और इन तीन सवालों का जवाब ढूनने के लिए किंग ने बहुत सारे wise men को और बहुत सारे लोगों को काम पर लगा दिया कि फटा फट इन तीन सवालों का जवाब ढून कर बताओ तो यहाँ पर जो wise men थे उन लोगोंने राजा को बहुत सारी suggestion दिये उन में इसे बहुत सारे लोगोंने ये भी suggestion दिया राजा को कि उनको एक time table follow करना चाहिए इस तरीके से जो उनका first question था उसका answer उने मिल जाएगा जो राजा का first question था what is the right time to begin something किसी भी चीज को करने का शुरू करने का सही time कौन सा होता है इसका answer बहुत सारे लोगोंने ये ही दिया था कि उनने एक time table follow करना चाहिए लेकिन बहुत सारे लोग ये भी मानते थे कि कोई भी पता नहीं कर सकता कि right time क्या होता है किसी भी चीज को start करने का पहले से तो ये इस चीज पर बहुत ज़्यादा discussion होता है और इस वाले question का answer कोई भी नहीं पता लगा पाता ऐसे ही जो दूसरा question था which people should be listen to राजा को किन लोगों की बात सुननी चाहिए बहुत सारे wise men's ने उन्हें ये बोला कि उन्हें counselor की बात सुननी चाहिए कुछ लोगों ने उन्हें ये पताया कि उन्हें अपने पंडितों यानि की priest उनकी बाते माननी चाहिए और उनकी बाते सुननी चाहिए और कुछ लोगों ने ये suggestion दिया कि उन्हें doctor की बात माननी चाहिए जो भी doctor कहें वो बात माननी चाहिए और कुछ लोगों ने ये भी suggestion दिया कि उन्हें soldiers की बात माननी चाहिए और जो भी soldiers कहें वो उन्हें करना चाहिए तो इसी तरीके से लोगों के suggestion इस वाले question के लिए भी बहुत different different थे अब जो fourth question था किंका वो था what is the most important thing for him to do सबसे important चीज उनके लिए क्या थी जो वो करें तो जो third question का answer था उसका भी लोगों ने जितने भी wise men थे उन्होंने different different answer दिया कुछ लोगों ने ये suggestion दिया कि उन्हें science को first priority देनी चाहिए तो कुछ लोगों ने उन्हें ये suggestion दिया कि जो religion है उन्हें उसको first priority देनी चाहिए अब ये सारे सवालों के जवाब राजा को मिल नहीं पा रहे थे और उनको बहुत ज़्यादा stress हो रहा था मतलब उन्हें चिंता हो रही थी उन्हें समझ में नहीं आ रहा था कि अब मैं क्या करूं तो वो जाते हैं एक hermit के पास hermit आप ऐसे समझ सकते हैं एक बाबा टाइप जो जंगलों के अंदर रहते हैं self peace के लिए तो वो उनके पास चाते हैं अपने सारे questions का answer ढूणने के लिए वो जैसे ही वहाँ पर पहुशते हैं जंगल के अंदर वो सब लोगों को एक चीज पता चलती है उन्हें राजा को सब लोगों से कि जो हर्मिट था वो नॉर्मल लोग मतलब कि जो common people होते थे उन्हीं से मिलता था king वगारा से नहीं मिलता था तो राजा क्या करता है जितने भी उसके soldiers होते हैं और जितने भी उसके bodyguards होते हैं और वो कुछ चीज को डिग कर रहा था मतलब गड़ा खोद रहा था वो डिगिंग कर रहा था अपने घर के सामने जब king वहाँ पर पहुशता है तो वो हर्मिट को बोलता है कि मेरे को इन तीन सवालों के जवाब चाहिए प्लीज मेरे को इन तीन सवालों के जवाब दे दो और बार बार उससे ये सवाल पूछता है लेकिन जो हर्मिट था वो कुछ भी response नहीं करता और अपना काम continuously करता रहता है मतलब वो राजा की तरफ देखता भी नहीं है कुछ टाइम बीच जाता है और राजा जब देखता है कि हर्मिट विचारा इतनी महनत कर रहा है तो राजा उसकी मदद करने की कोशिश करता है जो किंग था वो continue कर देता है डिक करना ग्राउंड को शाम तक शाम तक वो मिट्टी को खोदता रहता है इवनिंग के टाइम जब हो जाता है तो वो फिर दुबारा request करता है हर्मिट से कि प्लीज मेरे को जो मेरे तीन सवाल है उनके जवाब बता दो ना लेकिन फिर फिर भी हर्मिट उसके तीन questions का आंसर नहीं करता तभी राजा एक आदमी को उसकी तरफ भागते हुए देखता है जो कि हर्मिट के हर्ट के अंदर आ रहा होता है तो जो राजा था वो जब ये सारी चीज़ें देखता है तो वो काफे ज़्यादा surprise हो जाता है कि आखिर ये कौन है जो हर्मिट के घर के अंदर आ रहा है किंग होता है वो भागा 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 हर्मिट को ढूंता है वो हर्मिट को इसलिए ढूंता है क्योंकि वो उस आदमी को उसके हर्ट की तरफ आते हुए देखता है वो हर्मिट को देखता है तो हर्मिट क्या कर रहा होता है seeds sow कर रहा होता है मतलब वो seeds को डाल रहा होता है जमीन के अंदर जो राजा ने खोदी हुई होती है तो राजा फिर दुबारा अपने questions का answer पूछता है हर्मिट से तो हर्मिट उसको बोलता है कि तुम्हें पता है कि जो तुमने कल मिट्टी को खोदा था वो सही time था उसी से तुम्हें सारे answer मिल गए क्योंकि जब तुमने वो मिट्टी को खोदा तो उससे क्या हुआ वो जो person आ रहा था मेरे hurt की तरफ वो तुम पर attack करने के लिए आया था तो तुम attack से बच गए और सबसे important person कौन था जिसने मतलब तुम्हें busy करा था ये digging करने के लिए खोदने के लिए गड़ा खोदने के लिए वो मैं था तो मैं कहा था सबसे important person था अब इन दो questions का answer तो राजा को मिल जाता है तब ही राजा देखता है कि एक आदमी उसकी तरफ आ रहा होता है जिसका जो पूरा stomach होता है वो wounded होता है मतलब चोट लगी हुई होती है उसके stomach के अंदर जो राजा होता है उसके wound को clear करता है साफ करता है उसके आसपास से blood और clean करके उसके उपर पटी विगरा लगा देता है जिससे की खून रुख चाए वो जो person होता है उसको थोड़ा सा batter रखता है वो थोड़े से पानी के लिए भी पूछता है कि क्या मेरे को पानी मिल सकता है पीने के लिए तो hermit और जो king होते हैं वो उसको अपने घर के अंदर ले जाते हैं और उस आदमी को वहाँ पर लिटा देते हैं जो king था वो भी बहुत ज़्यादा थका हुआ था क्योंकि पूरे दिन बार उसने महनत करी थी और अब जाकर बहुत मुश्किल से उसके दो questions का answer तो मिला था लेकिन अब king क्या करता है अब king सोचता है कि अब क्या करूँ अब तो मैं थक गया बहुत ज़्यादा चलो सोजाता हूँ सुभे देखूंगा जो भी और questions का answer मिलेगा तो मिलता रहे सुभे का time होता है king जब सुभे सुभे अपनी आके कोलता है तो जो wounded man होता है जिस आदमी को चोट लगी हुई होती है वो king से माफी मांग रहा होता है तो king काफी ज़्यादा surprise हो जाता है कि आखिर ये मेर से माफी क्यों मांग रहा है बड़ी अजीब से expression देता है king लेकिन जो wounded man होता है वो बताता है कि राजा जी मैं आपसे माफी इसलिए मांग रहा हूँ क्योंकि मैंने आपको मारने की कोशिश करी थी क्या आपको पता है कि आपने मेरे भाई को मार दिया था और जितनी भी मेरी property थी उसको छीन लिया था हडप लिया था तो इस वज़े से मैं आपको मानना चाता था हर्मिट के घर पर मैं इसलिए आया था तो जो king के bodyguard थे उन्होंने उसको ढून लिया था और उसको मार दिया था उसको wounded कर दिया था उसके चोट लग गई थी क्योंकि वो king के bodyguard से ही लड़के आया था तो वो यही बताता है राजा को के इस वज़े से मेरे चोट लगी थी और मैं आपको मारने के लिए आया था और मैं मर जाता अगर आप मेरी help नहीं करते उसको बहुत जादा दुख होता है बोलता है कि मेरे को बहुत जादा दुख होता है कि मैंने ऐसा सोचा भी आपको मारने का पूरा प्लाइन भी बनाया और लेकिन फिर भी आप तो इतने अच्छे आदमी लिकले आपने मेरी जान ही बचा दी और मैं आपसे प्रॉमिस करता हूँ कि I will work as a faithful servant मतलब मैं आपका एक बहुत ही अच्छा नौकर बनकर रहूँगा आपकी जो भी काम वगरा करना है वो मैं कर दिया करूँगा faithful servant की तरह रहूँगा जो king था वो बहुत ज़्यादा खुश था क्योंकि उसने अपने एक दुश्मन को दोस में मतल दिया था वो उसको forgive कर देता है उसको बाफ कर देता है और जो भी उसकी property होती है वो भी उसको वापस कर देता है तो जब wounded man आता है वो सबसे important time था क्योंकि वो क्या क्योंकि जब wounded man आया था तब सबसे important time क्यों था जो राजा को समझना था कि उसके लिए वो सबसे important time क्यों था क्योंकि वो एक wounded आदमी की care कर रहा था मतलब एक चोट लगी हुई थी जिसको उसकी ध्यान रख रहा था नहीं तो वो मर जाता तो ये सारी बाते राजा को अब उसके mind के अंदर आती है तो जो wounded man होता है वो उसकी nursing करना उसकी take care करना सबसे important चीज थी कि उस समय पर राजा को इससे अपने questions के answer भी मिल जाते हैं जो हर्मिट्टा वो ये बोलता है कि जो सबसे important time है वो है अब का क्योंकि ये जो time है इस time में हमारे पास power है act करने की मतलब आप समझे ये जो हमारे पास currently time है this is the most powerful time क्योंकि इस time को हम लोग बदल सकते हैं change कर सकते हैं लेकिन अगर ये time निकल गया मालो अभी तुम 7th class में हो अगर तुमने अभी पढ़ाई नहीं करी और तुमने सोचा कि यार 8th में जाके पढ़ाई करूँगा तो तुम 7th में क्या पता फेल होकर 7th में ही रह जाओ अगले साल भी ऐसा तो नहीं होगा क्यों तुम लोग यार intelligent हो obviously लेकिन हाँ अगर तुमने नहीं पढ़ाई करी तो ये भी हो सकता है और जो most important person होता है वो हमारे लिए वो person होता है जो सबसे important person होता है वो होता है हम खुद क्योंकि हमें पता है कि हम future में अपने साथ तो रहेंगे ही so most important person is we ourselves और जो third question है उसका भी answer अर्मिट उसको दे देता है जो सबसे important job जो सबसे important चीज होती है जो हमें करनी चाहिए वो है सबकी help करना सबकी मदद करना क्योंकि हमें इस दुनिया के अंदर एक noble cause के लिए भेजा गया है हमें दूसरों की मदद करने दूसरों की help करने जो लोग अपना काम नहीं कर सकते elder people हो गए छोटे बच्चे हो गए उन सबकी help करने के लिए भेजा गया है तो अगर आपने ये वीडियो यहां तक देख लिया है तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें नहीं तो मातरानी पाप लगाएगी और एक और चीज़ के stay happy, stay healthy और मन्नू से ग्यान लेते रहो see you in the next video, thanks for watching